नमसकार, गोड मॉर्निंग, कैसे हो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, आपके अपने परिवार Learning Day में और मैं हूँ आपका अपना दोस्त सौरब उच्छा तो आप सभी मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों का आज की इस वीडियो में स्वागत है जिस वीडियो में हम लोग discuss क्या करने वाले हैं test result के about discuss करने वाले हैं जो आज हम test result एनाउंस करने वाले हैं वो last आपका business day को online test हुआ था learning day application पर उसी का test आज हम लोग आपके सामने प्रजेंट करने वाले हैं तो फटा फट एक बार सभी बच्चे उत्सुकता के साथ चैनल के comment section में जाएंगे और वहाँ पर fire का comment करेंगे ताकि चैनल का बाद में जो भी बच्चे वीडियो देखें या जो बच्चे भी देख रहें वो थोड़ा सा motivate हो और ज्यादा से ज्यादा बच्चे आपके अपने परिवाल learning day से जुड़ सकें learning day a complete study zone है पॉली टेखनिक इंटरंस एक्जाम के लिए math physics chemistry तीनो सब्जेक्ट की जबर जस्त मज़ेदा धमाकेदार क्लास और 100% अगर आप अपना effort लगाते हैं तो चैनल के साथ आप चैनल के मार्ग दर्सन में government college आपको दिलाने से कोई रोक नहीं सकता है तो आपका जो इंतजार था उस इंतजार को पूरी तरह के से आपके suspense को पूरी तरह के से हम यहाँ पर इंड करते हैं और सबसे पहले हम test result के announcement की सुरुवात करते हैं ठीकर जी आप कितना excited हो test result को लेकर के इसके बारे में आप अपनी प्रतिक्रिया comment में लगातार बताएंगे हम Wednesday को class होती है आपकी, Wednesday को test होता है आपका साम को 5 बचे से 10 बचे तक learning day application पर उसके बाद Sunday को 11 बचे आपका test result announce होता है यह पहले का जो process है वह is just the same as it is process आपका अभी तक चल रहा है यह तीसरे test का result हम लोग announce करने जा रहे हैं इसके पहले कुछ अच्छी चीज़े मैं आपके साथ share कर दूँ जो पहला test था उसकी जो टॉपर थी गरिमा थी सेकेंडर test का जो टॉपर थे वो धरमेंदर थे और रोहित थे और आज देखते हैं कि इस तीसरे test का टॉपर हमारा कौन सा प्यारा सा खुबसूरत सा बच्चा इस test का टॉपर बनता है ठीकर जी तो आपको क्या करना है learning day channel को subscribe कर लेना है अगर आप नए हो या फिर अगर आप पहले से जुड़े हो तो कम से कम आप अपने 5-5 दोस्तों को इस वीडियो को share करोगे ताकि आपके और अधिक ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त लर्निंग दे पर जुड़ सकें अब आपके suspense को हम खतम करते हैं जैसा कि हमारा हर बार करते हैं 3-2-1 से result एनाउंस करते हैं तो सबसे पहले आज के इस result में जो थर्ड नंबर पर हमारा प्यारा सा बच्चाया है उसका नाम होता है रोहित रोहित को बहुत बहुत बढ़ाई रोहित लास्ट टेस्ट में मतलब पिछले टेस्ट में पहले नंबर पाया था इस टेस्ट में इस लड़के को तीसरे रैंक हासिल हुई है और इसने 38 नंबर प्राप्त किये है दूसरे नंबर पर एक प्यारी सी लड़की आई है बहुत म सकते हैं ठीक है अब इसके बाद जो अगला नमबर आता है वो आप सेकेंड कह सकते हैं या फिर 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 इस बार पेंच फसा था जैसे पिछली बार फसा था विलकुल जस्ट सेम एज इस बार भी फसा काफी बच्चों के जो नमबर आ रहे थे वो समान आ रहे थे इस बार ज आज के इस टेस्ट का टापर हम घोसित कर रहे हैं संजोग पंडे बहुत अच्छा लड़का है बहुत मेहनती लड़का है लर्निंग डे परिवार से लगातार जुड़ा हुआ है और दूसरा लड़का हमारा प्यारासा है सिवम कुमार इन दोनों लड़कों ने 43 नंबर प्र प्रॉब्रम प्रॉब्रम थी कि सर्फ टेस्ट एक बार आटोमेटिक सम्मिट हो जाता है रमने क्या क्या दो बार संजोक को साथ पहली बार या दूसरी बार जो भी रहा हो 24 नंबर एक बार मिला था पंकज कुमार को 23 नंबर अजीत यादो को 23 नंबर धर्मेंद्र कुमार जो की पिछले क्लास का टॉपर था इस बार इसको 21 नंबर पर ही संतोष करना पड़ा है नीरज कुमार 19 नंबर पंगनी स्रिवास्तो इस लड़की को भी 13 नंबर प्राप्त हुए हैं ये सभी बच्चे लर्निंग दे परिवार से लगातार जुड़े हुए हैं लर्निंग दे से अपनी तयारी को जबर जस्त मुकमल बना रहे हैं तो और अधिक जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्र से दिया था कैन कुरू चिलेशन वेश्ट आफ लख तैयारी जबर जस्त रखो सक्सेस ने सित्रूप से मिलेगा ठीक जी नमस्कार जैहिंद टेक केर थेंक यू